ओके, अब आपने सारा डायग्राम देख लिया, उसको आप ध्यान रखिएगा कि किसका नोटेशन क्या होता है, किसको कैसे डिनोट किया जाता है। अब हम आते हैं, एक आपसे क्वेश्चन पूछते हैं कि इतना तो हमने पढ़ा कि चार्ज मूव मूव करने से इलेक्ट्रिक करंट डेवलप होता है, बनते हैं। तो कोई मटेरियल कोई मटेरियल में चार्ज क्या स्टैटिक होता है या मूवेबल होता है? कोई भी मटेरियल में चार्ज क्या स्टैटिक होता है या मूवेबल होता है, ये हमको आप बताइए। ये मैंने मटेरियल लिया, इसमें जो चार्ज है वो मूव करते रहता है या स्टैटिक होता है? सो देखो, ये स्टैटिक नहीं होते हैं, ये मूव करते हैं। इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं? मूव करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि हमारे एटमो मैंने बता रखा है एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर कितना होता है? थ्री हंड्रेड केल्विन, हाँ, थ्री हंड्रेड केल्विन। सो जब मतलब जब ये दुनिया बना था तो उस टाइम पे आप जीरो केल्विन से स्टार्ट कर कंपेयर करोगे तो जीरो केल्विन से ये थ्री हंड्रेड केल्विन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो हमारा जो एटमॉस्फेयर है, जो हमारे धरती का टेम्परेचर है वो थ्री हंड्रेड केल्विन है, ठीक है, हमारे एटमॉस्फेयर टेम्परेचर। तो जीरो केल्विन जब हमारा अर्थ, जब हमारे दुनिया का संरचना हुआ था उस टाइम पे आप जीरो केल्विन से, उस टाइम पे जीरो केल्विन था, कुछ भी नहीं था, फिर वो धीरे धीरे चीज़ों का निर्माण हुआ, तो उस टाइम से कंपेयर करेंगे तो थ्री हंड्रेड केल्विन बहुत ज़्यादा होता है, जिसके कारण क्या होता है कि ये इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, इतने टेम्परेचर गेन करके ये मूवेबल होते हैं। क्या करते हैं? ये मूवेबल होते हैं, ये मूव करते रहते हैं, स्टैटिक नहीं होते हैं, चार्ज स्टैटिक नहीं होते हैं। ओके, सो और किस तरह से मूव करते हैं, तो फिर ये क्वेश्चन ये आता है यहाँ पे कि सर चार्ज भी है, मूव भी कर रहा है, और हमने पढ़ा है कि चार्ज के मूवमेंट से क्या होना चाहिए, इलेक्ट्रिक करंट होना चाहिए, तो फिर तो आ, हमें ईएमएफ का ज़रूरत क्यों पड़ता है? फिर तो सारे जो जितने भी डिवाइस है उसमें इलेक्ट्रिक करंट होना चाहिए जब चार्ज मूव कर रहे हैं due to atmospheric temperature 300 kelvin. तो जवाब होगा बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे होता क्या है कि आप ये समझो, आप ये जानते हो कि एक ग्राम वाटर जो होता है, एक ग्राम वाटर में कितने मॉलिक्यूल्स होते हैं, कितने एटम्स होते हैं? टेन की पावर ट्वेंटी टू। आप सोच लो, एक ग्राम वाटर में टेन की पावर ट्वेंटी टू पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है, चार्ज पार्टिकल्स होते हैं। ये तो आप इसी तरह से यहाँ कंपेयर कर लो कि इतना बड़ा कोई मटेरियल है उसमें कितना पार्टिकल होता होगा, कितने चार्जेज होते होंगे। जब एक ग्राम वाटर में इतने पार्टिकल्स होते हैं तो इसमें कितने होते होंगे, कितने मॉलिक्यूल्स, कितने एटम होते होंगे, आप ये समझ सोचो। क्योंकि हर एक चीज़ की किससे मिला है, सबसे छोटा एटम है, उससे बड़ा मॉलिक्यूल्स, मॉलिक्यूल से मिलकर क्या बनता है, उससे कंपाउंड, कंपाउंड ऑब्जेक्ट फिर बनते हैं, फिर उससे फिर धीरे धीरे बड़े बड़े ऑब्जेक्ट बनते हैं। तो उसमें तो फिर मिलियन ट्रिलियन मॉलिक्यूल्स होते होंगे। सो जिसमें इसमें होता क्या है कि बहुत से चार्ज क्या होते हैं, कुछ चार्ज मान लो इस तरफ मोशन कर रहे हैं, ठीक है, तो उसमें से मान लो एक लाख चार्ज है, एक लाख चार्ज जो है एक लाख चार्ज इस तरफ मोशन कर रहा है, सो अगला एक कुछ एक लाख चार्ज क्या होगा, इस तरफ मोशन कर रहा होगा। समझ में आया? फिर मान लो कि दो लाख चार्ज इधर मोशन कर रहा होगा तो इसको रोकने वाला भी दो लाख चार्ज इसमें बहुत सारे मिल जाएंगे इसको। ओके, सो इसी कारण होता क्या है कि जो ये दो लाख मॉलिक्यूल्स हैं ये इस तरफ वेलोसिटी के कारण, इस तरफ वेलोसिटी कर रहे होते हैं, तो उसको उसके अपोजिट में भी कोई ना कोई मॉलिक्यूल्स दो लाख मिल जाता है जो क्या करता है, उसको अपोज कर देता है। ठीक है, तो आप सोचो कि जब इधर से कोई मोशन गया, इस तरफ यहाँ पहुँच गया, इस तरफ ये मोशन गया, इस तरफ ये पहुँच गया, तो मतलब ये चार्ज क्या हुई, ये चार्ज एक तरफ एक डायरेक्शन में नहीं चले, जिसके कारण फिर क्या होता है, इसके कारण जो current डेवलप हो रहा होगा उसको ये कैंसिल आउट कर देगा, इसके कारण जो डेवलप हो रहा होगा उसको ये कैंसिल आउट कर देगा। मतलब कि यहाँ पे जितने भी मॉलिक्यूल्स होते हैं उसके एक काटने वाला ज़रूर मिल जाता है। तो इसी तरह से आप ये समझो कि आप जैसे कोई ऑब्जेक्ट है, इसको इधर की ओर खिसकाना है, ये कोई ऑब्जेक्ट है, इसको इस तरफ खिसकाना है, और कोई दो बंदा है वो इस पे फोर्स इस तरफ खींच रहा है और उतना ही फोर्स से ये इस तरफ कोई एक लड़का खींच रहा है। ठीक है, दोनों सेम फोर्स से इस तरफ दोनों तरफ खींच रहे हैं। ओके, तो इसकी डायरेक्शन किधर हो गया, इसका डायरेक्शन मतलब ये फोर्स इस तरफ लगा रहा है, ये फोर्स किधर लगा रहा है, इस तरफ लगा रहा है, दोनों की डायरेक्शन अलग अलग हो गया। तो इसका मतलब फिर ये ओवरऑल क्या होगा, दोनों का क्वांटिटी सेम है, मतलब मैग्नीट्यूड सेम है। अब इसकी ये भी दस, ये भी दस, तो दोनों क्या होगा, कैंसिल आउट, मतलब zero, net velocity zero, net velocity zero मतलब ये ऑब्जेक्ट नहीं हिलेगा, अपने पोजीशन से नहीं हिलेगा, मतलब कोई इफेक्ट नहीं देगा ये। ओके, सेम चीज़ यहाँ है कि नेट वेलोसिटी क्या हो जाता है, इलेक्ट्रॉन्स के net velocity, net velocity zero हो जाता है, चार्जेस के जो नेट वेलोसिटी वो जीरो हो जाता है। अब नेट वेलोसिटी जीरो तो फिर हमें इफेक्ट कहाँ से मिलेगा। सो that's why हम कह सकते हैं कि जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे और जो चार्जेज होते हैं are in a state of the continuous motion. यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ये क्या, क्या होते हैं, कंटिन्यूअस मोशन में होते हैं। लेकिन मोशन कैसा होता है यहाँ पे, रैंडम। कैसा होता है, रैंडम मोशन होता है। ओके, हमें चाहिए क्या, हमें current डेवलप कराने, current डेवलप कराने के लिए हमें चाहिए स्टडी मोशन, ये ध्यान रखिए। स्टडी, स्टडी का मतलब इस, जैसे ये हमने कोई पानी फ्लो कर रहा है यहाँ पे इस पाइप में मान लो, तो यहाँ पे हम बैठकर यदि ऑब्जर्व करें तो यदि अगले एक सेकेंड में, यदि एक सेकेंड में यहाँ से मान लो एक, एक मिलीलीटर पानी इधर गया तो अगले एक सेकेंड में भी एक मिलीलीटर जाना चाहिए, अगले एक सेकेंड में भी एक मिलीलीटर जाना चाहिए। तो इसे हम बोलते हैं स्टेडी फ्लो। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, स्टेडी फ्लो। तो इसमें भी चार्ज में भी यही चाहिए, स्टेडी फ्लो चाहिए, हमें एक डायरेक्शन में चाहिए, ठीक है, कांस्टेंट चाहिए। रैंडम से हमें काम नहीं चलेगा, क्योंकि हमारे मॉलिक्यूल, हमारे जो ऑब्जेक्ट हैं वो मिलियन ट्रिलियन पता नहीं कितने ट्रिलियन से बने हुए हैं हमारे मोल ऑब्जेक्ट। तो वो क्या करते हैं, जितने उसके इस तरफ मोशन वाले होते हैं उसके इस तरफ वाले मोशन मिल जाते हैं, और इसी को हम क्या बोलते हैं, सो हम क्या बता रहे थे कि रैंडम होता है ड्यू टू रैंड दे, और ये रैंडम मोशन किसके कारण होता है, due to due to, due to thermal energy, thermal energy, due to thermal energy. अब थर्मल एनर्जी क्या होता है? वो एनर्जी जो हीट के कारण, अ, एनर्जी पैदा होता है उसे हम थर्मल एनर्जी कहते हैं। तो हमारे ऑब्जेक्ट में क्या होता है, हमारे ऑब्जेक्ट एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर में रखे होते हैं, तो उसके पास वो थर्मल एनर्जी एटमॉस्फेयर का जो टेम्परेचर उससे गेन कर लेता है, जिसके कारण उसके जो इलेक्ट्रॉन्स या चार्जेस हैं वो मोशन में होते हैं। तो ये जो रैंडम मोशन होता है किसके कारण होता है? थर्मल एनर्जी के कारण होता है। But, but this does not make electric current, ये इलेक्ट्रिक करंट नहीं बनाता है, इलेक्ट्रिक करंट नहीं बना पाता है। ये जो थर्मल एनर्जी है ये करंट को डेवलप नहीं करा पाता है। क्यों? क्यों? सिंस, क्यों नहीं करा पाता है? क्योंकि their net velocity, net velocity, net velocity is, uh, is in any direction, is in any direction, any one direction, ऐसे लिखो, any one direction is zero. ठीक है, किसी एक डायरेक्शन में नेट वेलोसिटी क्या हो जाता है? जीरो हो जाता है। समझ में आया? तो चार्जेस क्या होते हैं फिर वो उस पर को, अपन, अपन को कोई इफेक्ट मिल ही नहीं पाता है। सो देखो, अब आप समझो कि मैंने कोई सर्किट लिया, जैसे मैंने कोई कंडक्टर लिया, ठीक है, अब मैंने इसको बैटरी से कनेक्ट किया, यहाँ क्या कर दिया हमने, बैटरी से कनेक्ट कर दिया, ये पॉजिटिव हो गया और ये नेगेटिव टर्मिनल हो गया, ये नेगेटिव टर्मिनल कर दिया हमने। अब जो मोशन, अब जैसे ये कंडक्टर था ये फ्री पहले रखा हुआ था, फिर इसके बाद इसमें जब मोशन, जब ये फ्री था तो उस टाइम पे मोशन कैसा हो रहा होगा, इसी लाइक हो रहा होगा, कोई इधर जा रहा होगा, कोई इधर जा रहा होगा, कोई दो लाख इधर, कोई तीन लाख इधर, तो इस तरह से ये फिर कैंसिल आउट कर रहे होंगे। लेकिन जैसे ही हमने यहाँ पे पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ा तो ये प्लेट पॉजिटिव हो जाएगा इसका, ये सिरा, और ये नेगेटिव हो जाएगा। ओके, अब इसके कारण आने से क्या होगा, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई होगा। क्या होगा, E F, E F apply होगा। ठीक है, इलेक्ट्रिक फील्ड यहाँ पे जनरेट होगा ड्यू टू चार्ज, हमने पढ़ाया है इसको। चलो इस इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण क्या होगा यहाँ पे ये समझो। और ये इलेक्ट्रिक फील्ड किसके कारण आया था, ई एम एफ के कारण। ठीक है, ई एम एफ कौन, जो सेल दे रहा है। सो अब आप जानते हो कि ई एम एफ क्या करता है, चार्ज पे फोर्स अप्लाई करता है, हमने ये सब सब क्लियर किया है। तो जैसे ही ये जो चार्ज पार्टिकल अंदर मोशन कर रहे थे इस तरफ, जैसे ये मानो कि ये जो कुछ चार्ज पार्टिकल मैंने एक का, एक का बात कर रहा हूँ मैं, तो एक का मैंने ऐसे बात किया, ये इस तरफ मोशन कर रहा था, ठीक है, ये इस तरफ मोशन कर रहा था, इसको क्या करेगा, इसको एक लाइन में इस तरफ ला देगा, ठीक है, ये एक लाइन में ला देगा। फिर दूसरा जो होगा वो क-, कोई इस तरफ जा रहा होगा तो, तो भी इसको इस तरफ ये टेंस्ड कर देगा।
ओके, तो ये जो ईएमएफ, ये जो इलेक्ट्रिक फील्ड है, ये क्या करता है यहाँ पे, ये किसका काम करता है, जो इधर उधर रैंडम मोशन हो रहे थे ना, उसको एक सीधा में लाने का कोशिश करता है, एक स्ट्रेट में लाने की कोशिश करता है। तो जैसे ये इधर जा रहा था तो इसको ये इस, इस तरफ से सीधा करने की कोशिश करेगा। तो इसको डायरेक्शन जो चेंज करता है, ये जो डायरेक्शन चेंज करता है, इसी को हम बोलते हैं Drift वेलोसिटी। क्या बोलते हैं इसको? Drift, Drift वेलोसिटी, ठीक है, इसको बोलते हैं Drift वेलोसिटी। यहाँ पे जो मोशन हो रहा था वो किसके कारण हो रहा था? हो रहा था थर्मल एनर्जी के कारण। यहाँ पे किसके कारण होगा? ये जो डायरेक्शन चेंज होगा वो किसके कारण होगा? Drift वेलोसिटी के कारण। ओके, ये Drift वेलोसिटी, और इसके बारे में आप डिटेल में ट्वेल्थ में पढ़ोगे, बट आप इतना जानो अभी यहाँ पे कि Drift वेलोसिटी के कारण क्या होता है, ये सारे चार्ज जो इधर उधर जा रहे थे उसको एक डायरेक्शन में कर देता है, ठीक है, क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन किधर है, ये पॉजिटिव है तो इस तरफ डायरेक्शन है इलेक्ट्रिक फील्ड का, तो जिस तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होता है उसका मोशन भी क्या कर देता है, उस तरफ कर देता है, ठीक है। तो एक तरफ कर देने से क्या होता है, फिर इसमें current डेवलप्ड हो जाता है। जैसे अब, अब आप जानते हो कि फिर क्या हो जाएगा, स्टेडी फ्लो हो जाएगा। और स्टेडी फ्लो हमने कल ही तो पढ़ा है कि चार्ज का मतलब क्या, कि चार्ज एक क्रॉस सेक्शन से कितने चार्ज इससे पास कर गया, यही कहलाता है इलेक्ट्रिक current. तो जब एक, एक डायरेक्शन में ये चार्ज काम करेगा तो हमें क्या मिलेगा, एक इफेक्ट मिलेगा। जैसे यही सेम यहाँ पे एग्जांपल आप समझो कि एक बंदा यहाँ इधर से कोई इसको खिसकाता तो इसको खींच कर ले जाता, लेकिन ये दोनों तरफ से बराबर लगाने लग गया, इसलिए ये नहीं यहाँ से हिला, ठीक है, स्टैटिक हो गया। तो यही चीज़ जब एक तरफ इधर से फोर्स लगेगा तो ज़रूर इसके अपोजिट में कहीं ना कहीं, हमने न्यूटन साहब का नियम पढ़ा है कि इस तरफ कोई इफेक्ट होगा तो इस तरफ फोर्स लग रहा है तो उसका इफेक्ट इधर कहीं ना कहीं मिलेगा और वो current के रूप में हमें मिलता है। हमने पढ़ा है कि चार्ज के जिस तरफ इलेक्ट्रॉन्स फ्लो करते हैं उसके अपोजिट में क्या कौन फ्लो करता है, इलेक्ट्रिक current. सो हम ये बोल सकते हैं कि थर्मल जो वेलोसिटी है, थर्मल जो वेलोसिटी दो टाइप का वेलोसिटी, एक हो गया थर्मल, थर्मल वेलोसिटी, ठीक है, और एक Drift वेलोसिटी, Drift वेलोसिटी, ये आप ध्यान रखें। तो थर्मल के कारण no, no current develop, drift के कारण यस current डेवलप होता है, Drift वेलोसिटी के कारण current डेवलप होता है। तो हम यह कह सक-, कह सक-, कह सकते हैं कि ऑल चार्जेज, ऑल चार्जेज, मैं देखो नोट्स में दे दूँगा, इससे, इससे परेशान होने की जरूरत नहीं है कि सर आप तो इतना समझाने मतलब पता ही नहीं चल रहा कहाँ क्या लिखा। आपको नोट्स में प्रॉपर एकदम बिल्कुल साफ-साफ लिखा हुआ मिल जाएगा। आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लाइट का भी नोट्स मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं। मैंने लाइट एक चैप्टर पढ़ा है उसका मैंने डाल दिया है, तो इसी तरह से आपको नोट्स मिल जाएगा, उसके लिए कोई टेंशन की बात नहीं है। सो हम ऑल क्या बोल रहे थे, all charges drift together, drift together together due to due to due to drift velocity, dV मैं लिख देता हूँ, due to drift velocity and and form electric current EC, electric current. Okay, अब ये Drift वेलोसिटी का, ये इसे वीडी लिखा जाता है, Drift वेलोसिटी, इसका स्पीड कितना होता है पता है? इसका स्पीड होता है वन मिलीमीटर पर सेकेंड, वन मिलीमीटर पर, मतलब एक सेकेंड में एक मिलीमीटर ये चलता है, एक सेकेंड में एक मिलीमीटर चलता है। और ये Drift वेलोसिटी किसका है? Drift, Drift वेलोसिटी है उस चार्ज का जो इसके कारण क्या होता है, ये इस तरफ टेंस होता है, मुड़ता है। तो अब आप बोलोगे कि सर इतना कम स्पीड है, इतना कम स्पीड है, तो फिर जो हमारे, जो हमारे, जो करंट है वो इतना पावरफुल क्यों होता है, इतना पावरफुल क्यों होता है जबकि इसका वेलोसिटी तो बहुत कम है। तो हम ये बोलेंगे कि देखो, हमने अभी पढ़ा कि एक कंडक्टर के अंदर, एक मटेरियल के अंदर क्या होता है, मिलियंस ट्रिलियंस मॉलिक्यूल्स होते हैं। अब ये तो एक इलेक्ट्रॉन्स का है। अब आप सोचो कि हाथी क्या होता है, हाथी में का स्पीड कम होता है चलने का, लेकिन उसमें फोर्स क्या होता है, ज़्यादा होता है, ठीक है, फोर्स क्या होता है, ज़्यादा होता है। तो आप सोचो कि एक मॉलिक्यूल्स कोई आ रहा है एक, एक वन मिलीमीटर पर सेकेंड से, और इसी स्पीड से आपको लाखों मॉलिक्यूल्स आ रहे होंगे, लाखों मॉलिक्यूल्स आ रहे होंगे। जैसे आप एग्जांपल के लिए समझो कि कोई ट्रेन है, आप कोई ट्रेन है, ट्रेन मान लो कि लाखों मिलियन से बने हुए हैं और वो एक मिलीमीटर पर सेकेंड के स्पीड से आ रहा है। अब आप उसके बीच में खड़े हो गए, तो क्या ये आप, या, या आप इसको रोक सकते हो क्या? क्या आप इसको रोक सकते हैं? नहीं रोक सकते। क्यों नहीं रोक सकते? क्योंकि इतने ज़्यादा ये पावरफुल है कि हमें यदि ये आगे साठ मीटर तक चला जाएगा तो हमें घसीटते हुए लेकर चला जाएगा, क्योंकि इसके मूल, इसके पास पावर ज़्यादा हो जाता है ड्यू टू लार्ज मॉलिक्यूल्स, ठीक है। तो यहाँ पे एक, एक इलेक्ट्रॉन, एक चार्ज का यहाँ पे ये वेलोसिटी होता है वन मिलीमीटर पर सेकेंड। इसी तरह से लाखों करोड़ों अरबों मॉलिक्यूल्स होते हैं, उसका सोच लो तो उससे कंपेयर करो कि कितना पावरफुल होंगे वो फिर। ओके, तो ये चीज़ था यहाँ पे। अब एक चीज़ बताओ, अब फिर ये क्वेश्चन यहाँ पे आप पूछोगे क्या कि इतना कम स्पीड से चल रहा होता है, चलो पावर मान लिया कि पावर तो फिर उसमें पावर ज़्यादा है, ठीक है, लेकिन स्पीड तो कम ही चल रहा है। फिर हम जब स्विच ऑन करते हैं, जैसे ही स्विच ऑन करते हैं घर का, तो फिर इतना जल्दी फास्ट क्यों होता है? यहाँ स्विच दबाया, बल्ब जल गया, ठीक है, बल्ब ग्लो कर गया। तो इसका रीज़न क्या है बताइए? इसका रीज़न ये होगा क्या, इसका रीज़न आप इससे समझोगे।
कि हमने क्या बताया था यहाँ पे, हमने बताया था, इससे समझो कि ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये एक एक इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं, एक एक इलेक्ट्रॉन खुद यहाँ से जब मैं एनर्जी देता हूँ, यहाँ से जब स्विच ऑन करता हूँ तो यहाँ वाला इलेक्ट्रॉन यहाँ जाकर एनर्जी नहीं देता है, ठीक है। ये मत, जैसे ये समझो, मैंने ये समझा रहा हूँ, जैसे मुझे ये, ये हमारा अंगूठा है, ठीक है, ये अंगूठा है, इसको हम यहाँ से हिलाना चाहते हैं, इस अंगूठे से हिलाना चाहते हैं, तो दो तरीका है, या तो आप इसको पहले धीरे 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 दस सेकेंड पंद्रह सेकेंड बीस सेकेंड ऐसे ले आया और इसको ऐसे पुश किया, इसको ऐसे हमने पुश किया, ठीक है। एक तरीका यह है कि इसके बीच में हमने एक medium लगा दिया, एक हमने medium लगा दिया, ठीक है, इस हमने इस पर फोर्स अप्लाई किया, ये हिल गया, इस पर हमने फोर्स अप्लाई किया, ये हिल गया, तो इस, इसमें, इसमें कितना टाइम लगा, बिल्कुल बिल्कुल मिनिमम सेकेंडों का सेकेंड लगा इसमें, ठीक है। और एक होता है कि इसको आप यहाँ तक लाए फिर इसको हिलाए, ओके। तो ये इसमें क्या होता है, इस सर्किट में क्या होता है, यही चीज़ होता है, सर्किट में क्या होता है, यही होता है कि इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से जो निकलते हैं ना, वो एक दूसरे को पुश करते हुए जाते हैं, मतलब ये खुद चल के, जैसे एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकला, इसको यहाँ तक आना है, तो ये निकलते ही यहाँ पे नहीं आएगा, ठीक है, ये आगे आगे वाला को पुश करते हुए जाएगा। इसको जैसे आप, अ, कतार लगा होता है ना उसमें कि आगे वाला पीछे वाला कोई डिस्टर्ब करोगे तो आगे वाला ऐसे ऐसे गिर जाता है, ठीक है, फिर एनर्जी ट्रांसफ़र हो जाता है यहाँ पे। तो इसी तरह से यहाँ भी होता है कि ये यहाँ से क्या होता है, यहाँ से निकलता है और ये आगे वाले को पुश करते हुए जाएगा। तो यही चीज़ यहाँ पे आपने यहाँ से स्विच ऑन किया, यहाँ पे बल्ब है, यहाँ पे बल्ब है, ये इलेक्ट्रॉन जैसे यहाँ से पुश करेगा, आगे वाले को पुश किया, आगे वाले को पुश किया, और ये तुरंत पुश होता है। और इलेक्ट्रॉन्स की जो स्पीड होती है, आप जानते हो कि तो वो किस स्पीड से चलती है, सॉरी इलेक्ट्रॉन्स नहीं, इसमें जो पुशिंग होता है ना, पुशिंग जो ट्रांसफ़र होता है, तो आप यहाँ से जान, यहाँ से सम, एक बात क्लियर हो गया कि इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफ़र नहीं होता है, कौन ट्रांसफ़र होता है, पुश, ठीक है, पुशिंग फोर्स, ये ट्रांसफ़र होता है। और ये कितनी स्पीड से होता है, थ्री इंटू टेन की पावर एट स्पीड ऑफ लाइट के बराबर होता है। इसी वजह से करंट जैसे ही आप देते हो तो इतने दूर पावर प्लांट में, इतना दूर हमारा पावर प्लांट है, लेकिन हमारे घर में तुरंत आ जाता है जैसे वहाँ से करंट को दिया जाता है, ओके, और हम यूज कर पाते हैं। आप इसको इस तरह से भी समझ सकते हैं कि जैसे ये साइकिल का सॉकेट है और ये पैडल वाला सॉकेट है, इस पर चेन लगा हुआ है, ये इस पर चेन लगा हुआ है, ठीक है। आप इस पर पैडल लगाया, इस पर पैडल लगाए तो ये वाला, ये जो यहाँ पे अब चेन में क्या होता है, बहुत सारे कड़ियाँ होती हैं, ऐसे ऐसे जुड़े रहते हैं एक दूसरे से, तो ये इसको चलने के लिए ये इसका वेट नहीं करता है कि ये वाला यहाँ पे आएगा तभी हम चलेंगे, नहीं, ये जैसे ही यहाँ पे पैडल लगाते हैं तो ये इस पे क्या करता है, इस पे फोर्स लगाता है, फिर ये फोर्स इस पे फोर्स लगाता है, इस पे फोर्स लगाता है और ये आगे की ओर चल जाता है। तो ये वाला जो यहाँ पे जो कड़ी है चेन का, वो तो बाद में आता है, लेकिन ये अपना एनर्जी आगे ट्रांसफ़र कर देता है, फिर दूसरा करता है, दूसरा करता है। तो इस तरह से आप इसको समझ सकते हैं। इसी तरह से ये इलेक्ट्रॉन्स का यहाँ पे फ्लो होता है और हमारा घर का जो बल्ब है वो जैसे ही स्विच ऑन करते हैं तो बहुत जल्दी से जल जाता है, ठीक है, ऑन हो जाता है।
ओके, सो आई थिंक आपको हमने आज कंप्लीट क्लियर करा पाया। So thank you for watching dynamic education. यदि आपको वीडियो मेरा समझाना पसंद आता है और वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.